नमस्कार, सादर प्रणाम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम आपके समक्ष उपस्थित है April दो हज़ार तेईस माह का राशिफल लेकर। यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर फॉलो करते हैं तो राशिफल आपके ऊपर सटीक एवं टू the point बैठता नजर आएगा। अगर आप नाम राशि के आधार पर यह राशिफल देखते हैं तो उतना प्रभावी नहीं रहता जितना लग्न राशि के आधार पर रहता है। तो कृपा करके यह जो राशिफल हो आप लग्न राशि के आधार पर फॉलो करते हैं तो ये राशिफल आपके ऊपर सटीक एवं टू the point बैठता नजर आएगा। आइए बात करते हैं वृश्चिक लग्न वालों की। वृश्चिक लग्न वालों का April दो हज़ार तेईस का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। वृश्चिक लग्न वाले जो होते हैं वो मंगल से संचालित होते हैं और मंगल का गोचर जो है अभी आपके अष्टम भाव में मिथुन राशि में चल रहा है। यह गोचरी व्यवस्था की बात करें तो यह गोचर व्यवस्था आप कोई नए विषय के ऊपर गहन अध्ययन करना चाहते हैं या आप स्पिरिचुअलिटी में ज़्यादा से ज़्यादा झुकाव रखते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। यह गोचरी व्यवस्था दरमियान अपने स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना है। जब तक मंगल अष्टम भाव में रहेगा तब तक कोई बड़े डिसीजन लेने से आपको बचना है, या तो कोई अपने से बड़े लोगों की सलाह के मुताबिक आपको चलना है और अपनी वाणी पर पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है। वाणी थोड़ी तीखी एवं कर्कश वाणी मंगल की दृष्टि के कारण हो सकती है। अपना खान पान ठीक रखना है, शुद्ध सात्विक भोजन लेना है, तामसिक भोजन नहीं लेना है। नॉनवेज ड्रिंक्स का अगर आप सेवन करते हैं तो उनसे पूर्णतः दूरी बनाकर रखनी है। और चौदह April के बाद आपको कार्यस्थल को लेकर थोड़ी भागदौड़ वाली स्थिति या देखने को मिल सकती है, क्योंकि टेंथ हाउस का जो अधिपति है वो सूर्य, और सूर्य का गोचर अभी आपके फिफ्थ में चल रहा है और चौदह April के बाद सिक्स्थ में आ जाएगा। सिक्स्थ हाउस में राहु के साथ युति में रहेगा, तो यह गोचर बस थोड़ी भागदौड़ रहने रह देखने को मिल सकती है कार्यस्थल पर। इक्कीस April के बाद बृहस्पति का जो गोचर वो आपके सिक्स्थ हाउस में होने जा रहा है। यह गोचर आपके लिए बहुत बढ़िया साबित होगा। यह गोचर बस आपको थोड़ा फाइनेंशियल एवं संतान को लेकर थोड़ा आप चिंतित रह सकती है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। कर्ज लेने व कर्ज देने से आपको बचना है, पैसे लेने देने में विशेष सावधानी रखनी है। संतान का स्वास्थ्य यह महीने प्रभावित होता दिखता नजर आ रहा है। यह महीने जो है पराक्रम साहस भरपूर मात्रा में आपके अंदर देखने को मिलेगा। यह महीने जो है यात्रा के योग बन रहे हैं। हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। एक तारीख से लेकर छः छः तारीख तक, तेरह तारीख से लेकर सत्रह तारीख तक, बीस तारीख, इक्कीस तारीख, छब्बीस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। बात कर लेते हैं एजुकेशन के। एजुकेशन को लेकर जो प्रारंभिक शिक्षा के विद्यार्थी उनके लिए थोड़ा यह गोचर गड़बड़ रहेगा, क्योंकि पंचम भाव का अधिपति जो है वो बृहस्पति, और बृहस्पति का गोचर इक्कीस April के बाद सिक्स्थ हाउस में राहु के साथ युति में चला जाएगा, तो प्रारंभिक शिक्षा वाले विद्यार्थियों के लिए यह गोचर गड़बड़ रहेगा। जो उच्च शिक्षा की पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए गोचर बढ़िया साबित होगा। लॉ फील्ड, इंजीनियरिंग, I T एवं डॉक्टर की पढ़ाई कर रहे विद्यार्थियों के लिए यह गोचर बढ़िया साबित होगा। बात कर लेते हैं कैरियर की। कैरियर को लेकर चौदह April के बाद थोड़ी भागदौड़ वाली स्थिति आपको कार्यस्थल को लेकर दिखती नजर आ रही है। बॉस के साथ संबंधों में थोड़ी कटुता आएगी। कार्यस्थल पर छोटा मोटा पॉलिटिक्स का आप शिकार बन सकते हैं, तो आपको पूर्णतः सावधानी पूर्वक चलना है। बात कर लेते हैं फाइनेंस की। फाइनेंशियल स्थिति ठीक ठाक रहेगी और पिछले एक महीनों से धन का प्रचुर मात्रा में खर्च हुआ है। अब स्थितियाँ <coughs> पाँच April के बाद थोड़ी ठीक होती नजर आ रही है। यह महीना जो धन लाभ की जो बन रही है, हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। उन तारीखों में आपके रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको प्राप्त हो सकते हैं, या तो उन तारीखों में आपको कोई ना कोई माध्यम से धन लाभ की जो बनेंगे। हम आपको तारीख बता देते हैं, आप तारीख नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। चार तारीख से लेकर आठ तारीख तक, ग्यारह तारीख से लेकर तेरह तारीख तक, सत्रह तारीख से लेकर बाईस तारीख तक, चौबीस तारीख से लेकर छब्बीस तारीख तक कोई ना कोई धन लाभ की जो बनेंगे। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर आपको मौसमी बीमारी के आप चपेट में ना आए उसका आपको ख्याल रखना है। जिनको पहले से पाइल्स, प्रोस्टेट एवं स्टोन को लेकर दिक्कत है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जिनको रक्त संबंधित दिक्कत है, जिनको हड्डी को लेकर, हृदय को लेकर दिक्कत है, उन सभी लोगों के लिए यह गोचर जो है स्वास्थ्य रिगार्डिंग थोड़ा गड़बड़ रह सकता है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। बात कर लेते हैं संतान की। संतान को लेकर स्थिति जो है वो मध्यम रहेगी। संतान का स्वास्थ्य थोड़ा यह महीने प्रभावित रह सकता है। जो लेडी ने संतान कंसीव पहले से करा रखी है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। और April दो हज़ार तेईस का जो महीना है वो वृश्चिक लग्न वाले जातकों के लिए बढ़िया साबित हो, उसके लिए हम आपको छोटे मोटे उपाय बता देते हैं। कृपा करके आप उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन आपको कम से कम तीन हनुमान चालीसा के पाठ करने हैं। भगवान सूर्य को अर्घ्य दीजिए, गायत्री मंत्र का आप यथासंभव जप कीजिए और जो है वो आपको प्रतिदिन भगवान शिव हनुमान जी के दर्शन करने हैं और हर शुक्रवार को गौ माता को खीर और रोटी दीजिए, तो यह गोचर आपके लिए कहीं ना कहीं बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।